Hello दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम मल्टीपल कंपनियों को कवर करने वाले हैं, उनसे रिलेटेड क्या-क्या अपडेट आ रहा है ये हम आप लोगों को अपडेट करने वाले हैं। उससे पहले मार्केट का अपडेट देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मार्केट बहुत ही शानदार तेजी के साथ दोस्तों सत्रह हज़ार दो सौ चौवन पर अभी क्या कर रहा है, ट्रेडिंग कर रहा है। मतलब मार्केट जो हमारा है वो दिन की ऊंचाई पर अभी क्या कर रहा है, ट्रेडिंग कर रहा है। अभी बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज़ के मार्केट भी ओपन हो चुके हैं, तो हमारे लिए भी बहुत बढ़िया बात है कि वहाँ से भी पॉजिटिव संकेत आ रहे हैं। अब देखते हैं कि आज हमारा मार्केट कहाँ पर क्लोजिंग देता है। मार्केट का प्रीवियस क्लोज था सोलह हज़ार आठ सौ सत्तासी, ओपन होता है एक सौ सैंतालीस, ठीक है, और अभी हाई लगा रहा है दो सौ सत्तावन का और लो लगा रहा है एक सौ सत्रह का, ठीक है। इस प्रकार से अभी हमें मार्केट में मूवमेंट देखने को मिल रहा है। अब यही बात है कि दोस्तों मार्केट ने सत्रह हज़ार दो सौ का भी लेवल बहुत शानदार तरीके से ब्रेक किया है। कल भी काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी और आज काफ़ी बड़ी तेज़ी है। तो आगे मार्केट का रुख किस प्रकार से रहता है ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात है, क्योंकि मार्केट का आगे सत्रह हज़ार पाँच सौ का एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट है, तो उसको किस तरह से वो ब्रेक करता है ये देखने वाली बात रहेगी। तो मार्केट के रिलेटेड जैसा भी अपडेट आता है, नेगेटिव पॉजिटिव हम आपको प्रोवाइड करेंगे, अपडेट करेंगे। तो आप फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए सबसे फर्स्ट अपडेट हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जी न्यूज़ के साइट के ऊपर लाया हूँ मैं आप लोगों को, और ये अपडेट अभी हाल फिलहाल के हमें देखने को मिल रहा है, ज़्यादा समय नहीं हुआ है, ठीक है। टाटा ग्रुप का यह शेयर बम्पर मुनाफे से भर देगा झोली, एक्सपर्टों की सलाह फटाफट खरीदो, ठीक है। देखिए मेरा तो नहीं है खरीदने की सलाह, ये एक्सपर्टों का है। मेरा काम है आप लोगों को अपडेट देना, मार्केट का नेगेटिव पॉइंट और पॉजिटिव पॉइंट, जो भी जो भी अपडेट आता है वो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि Tata group stock to buy. अगर आप, आप भी अक्सर शेयर बाजार में निवेश करते हैं या करने का प्लान कर रहे हैं तो खबर आपके लिए है। जी हाँ, आप टाटा ग्रुप की प्रमुख कंपनी TATA MOTORS के शेयर पर नज़र रख सकते हैं। इसका नाम क्या है, TATA MOTORS. TATA MOTORS के शेयर के लिए एक्सपर्टों, एक्सपर्ट भी खरीदने की सलाह दे रहे हैं। ग्लोबल ब्रोकरेज जेफरीज, अब आपको पता है ये काफ़ी बड़ा दोस्तों ब्रोकरेज हाउस है जेफरीज, इस शेयर में पैसे लगाने को लेकर बुलिश है। जेफरीज इस, ने इसे खरीदने की सलाह दी है, ठीक है, खरीदने की सलाह दी है, ये बोल रहे हैं। अब जैसे कि बताया गया है कि जो कंपनी के नए नए वर्जन आ रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल में, उसके कारण जो कंपनी का परफॉर्मेंस है वो दिना दिन बहुत अच्छी तरीके से सुधर रहा है, ठीक है। देखिए जेफरीज की तरह से TATA MOTORS के शेयर को बताया रेटिंग, बाय रेटिंग दी गई है। सोमवार को बंद हुए कारोबार सत्र में TATA MOTORS का शेयर इतने पे बंद हुआ, ठीक है। और इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बनाने वाली प्रमुख ऑटो निर्माता कंपनी TATA MOTORS पर ब्रोकरेज फर्म ने तेजी की रुख अपनाई है। कंपनी की तरह इलेक्ट्रिक कारों के कई सेगमेंट पेश किए गए हैं। कंपनी ने अपने बेस वेरिएंट टाटा टियागो के इलेक्ट्रिक वर्जन को भी पेश किया है। जो टाटा टियागो का एक नया वर्जन है वो भी मार्केट में उतारा है और वो मार्केट में काफ़ी अच्छा पसंद किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन अभी आपने देखा होगा कि कंपनी ने दोस्तों क्या किया है, अपना सितंबर मंथ का अभी सेल सेल्स दिखाया है, तो सेल्स में उतना दम नहीं दिखा है जितना ये रिपोर्ट में दम दिख रहा है। अब देखते हैं कि कंपनी का क्यू टू का नंबर कैसा आएगा, ठीक है। अभी देखते हैं कि कंपनी ने कुछ टारगेट दिया है क्या, तो जेफरीज साहब ने दोस्तों टारगेट दिया है पाँच सौ चालीस रुपये का, ठीक है। ये टारगेट प्राइस है। कंपनी की तरह से इलेक्ट्रिक मॉडल में लॉन्च होने वाली यह पहली हैचबैक कार है। कुल मिलाकर टाटा की यह तीसरी इलेक्ट्रॉनिक कार है। ब्रोकरेज फर्म ने इलेक्ट्रिक व्हीकल की बढ़ती डिमांड के बीच TATA MOTORS को पाँच सौ चालीस रुपये का टारगेट प्राइस दिया है। टाटा इलेक्ट्रिक व्हीकल की उपलब्धता को एक सौ पैंसठ शेयरों तक बढ़ा रही है। मतलब दोस्तों अब यहाँ पर काफ़ी सारे शेयरों को दोस्तों ये क्या करने वाली है, कैप्चर करने वाली है। TATA MOTORS की तरह टियागो ईवी को पहले दस हज़ार ग्राहकों के लिए one eight point four nine lakh, मतलब दोस्तों प्राइस भी आप देख सकते हैं साढ़े आठ लाख रुपए कीमत रखी गई है। इस प्राइस पे लॉन्च की गई थी जो पहले दस हज़ार कस्टमर थे, ठीक है, उनके लिए। जिस जो पहले दस हज़ार कस्टमर जिन्होंने इस गाड़ी को दोस्तों क्या किया, बुक किया होगा, उनको ये कीमत मिलेगी साढ़े आठ लाख की, ठीक है। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि दोस्तों दस हज़ार का अगर इतने प्राइस पे बिकती है, ठीक है, तो कितना शानदार कंपनी का रेवेन्यू जनरेट होगा। उसके साथ ही बावन अक्टूबर का जो उच्चतम लो है वो तीन सौ पैंतीस रुपये का है और हाई की अगर मैं बात करता हूँ तो हाई भी कंपनी का आप देखेंगे तो लगभग पाँच सौ छत्तीस का है और टारगेट जो दिया है कंपनी ने अनएक्सपेक्टेड टारगेट दिया है पाँच सौ चालीस का। अब देखते हैं कि TATA MOTORS के अंदर जो रिपोर्ट निकल के आ रही है वो किस टाइप की होती है आने वाले दिनों में। उसके साथ ही TATA MOTORS का अगर आज का परफॉर्मेंस हम देखें तो आप देख सकते हैं कि TATA MOTORS का जो स्टॉक है आज करीबन दो सवा दो परसेंट की तेजी के साथ चार सौ छः रुपये पर भी ट्रेडिंग कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था तीन सौ संतानवे रुपये पैंसठ पैसे, ओपन होता है चार सौ छः रुपये, हाई लगाता है चार सौ आठ रुपये और लो लगाता है चार सौ दो रुपये नब्बे पैसे। तो ये बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा है आज की डेट में। अब देखते हैं कि TATA MOTORS का आगे किस प्रकार से परफॉर्मेंस रहेगा, तो इसके रिलेटेड जो भी अपडेट आएगा हम प्रोवाइड आपको ज़रूर करेंगे। चलिए नेक्स्ट कंपनी को कवर करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं लाइव मिंट की साइट के ऊपर लाया हूँ और यहाँ पर एक अपडेट आ रहा है दोस्तों, ठीक है। ये अपडेट चार दिन पहले का है और इससे एक बार पहले भी मैंने ये अपडेट आप लोगों को दे चुका हूँ। तो ये रिमाइंड क्यों करवा रहा हूँ मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। L I C increase stake Deepak Nitrite, इतना स्टेक हो चुका है एल आई सी का, पहले कितना था वो मैं दिखाता हूँ। ये अपडेट है दोस्तों उनतीस सितंबर का, ठीक है। The largest life insurance company जिसका नाम है एल आई सी, थर्सडे को अनाउंसमेंट किया था कि हमने इन, जो स्टेक है वो इंक्रीज़ किया है इंडिया की एक केमिकल कंपनी में जिसका नाम है Deepak Nitrite, ठीक है। कितना स्टेक कर दिया है, five point zero two eight percent का पेड अप कैपिटल कर लिया है। और अर्लियर दोस्तों कंपनी का स्टेक कितना था, four point nine seven percent का। तो कंपनी ने इतना, मतलब दोस्तों अगर आप देखें तो कंपनी ने माइनर सा स्टेक इंक्रीज़ किया है zero point zero five one percent का Deepak Nitrite के अंदर। पहले कंपनी के पास इतना स्टेक था तो कितने शेयर थे, सत्तासी लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ सत्ताईस, लेकिन अब स्टेक इंक्रीज हुआ है तो वहाँ पर कंपनी के पास अड़सठ लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ चौदह शेयर हो चुके हैं। अब देखिए ये चीज़ बताने का, डबल बताने का क्या मतलब है, रिवाइंड करवाने का क्या चीज़ है।
इन्होंने दोस्तों छोटा सा स्टेक इंक्रीज किया है, लेकिन इनको इनके पास लाखों क्वांटिटी आई है उस छोटे से स्टेक में। तो आप देख रहे होंगे कि इनका एक एवरेज प्राइस भी आ रहा है। इनका क्या एवरेज प्राइस आ रहा है देखिए, इनका एक एवरेज कॉस्ट निकल के आ रहा है दोस्तों 28 सितंबर की खरीदारी के बाद, वो है दो हज़ार चौहत्तर रुपये का। देखिए कितना, दो हज़ार चौहत्तर रुपये का। और बावन बिक का हाई क्या है दोस्तों स्टॉक का, तीन हज़ार रुपये का। कितना, तीन हज़ार रुपये का। मतलब हज़ार पॉइंट ये अभी भी नीचे है, हज़ार पॉइंट ये नीचे है। और इनके पास कितने दोस्तों क्वांटिटी है, अड़सठ लाख क्वांटिटी है, अड़सठ लाख। तो आप अड़सठ लाख का कैलकुलेट कर सकते हो दोस्तों इस प्राइस पे कि उनको कितना अभी लॉस हो रहा होगा। तो आप खुद अनुमान लगा सकते हैं दोस्तों कि जब शेयर का प्राइस यहाँ पर चले जाएगा, अभी तो यहाँ पर है, ठीक है, अभी यहाँ पर चले जाएगा तो आपको कितना फ़ायदा होगा, क्योंकि कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन आप लोगों ने देखी है कि क्या है, मुझे बताने की ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि कंपनी का मार्केट में नाम ही इस टाइप का बन चुका है। पहले कंपनी का दोस्तों मार्केट में नामो निशान नहीं था, बहुत छोटे लेवल पर कंपनी काम करती थी, लेकिन पेंडेमिक के बाद से जब से कम डिमांड बढ़ा है केमिकल कंपनियों का, इनका सेल्स बढ़ा है तो रेवेन्यू भी बढ़ा है। तो कंपनियों को एक मौका मिलना था, ठीक है, जो केमिकल कंपनी थी उनको एक मौका मिलना ज़रूरी था और वो उनको मिल चुका। और इतना ज़ोरदार दोस्तों उन्होंने यहाँ पर इन ए, बोल सकते हैं कि मौके को दोनों हाथ से लपका है कि जिसके कारण आज इनका इतना बड़ा नाम बन चुका है। अगर आज का परफॉर्मेंस देखें स्टॉक का तो यहाँ पर देख सकते हैं Deepak nitrite. Deepak nitrite अभी उनका प्री आपको मैंने कॉस्ट दिखा के लाया कितना, दो हज़ार चौहत्तर का है, दो हज़ार चौरासी, मात्र उनको दस पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है अभी, दस पॉइंट का, ठीक है। आज का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो 2050 का प्रीवियस क्लोज था, 2075 पे ओपन हुआ, 2120 का हाई लगाया और 2072 का लो लगाया। और उसके साथ ही आप अगर देखेंगे तो कंपनी का यहाँ पर परफॉर्मेंस देखिए, यहाँ तक कंपनी का कोई परफॉर्मेंस नहीं था। उसके बाद कंपनी ने इतना जोरदार परफॉर्मेंस दिया कि डायरेक्टली तीन हज़ार अट्ठाईस बीस रुपये पर जाके कंपनी रुका है। तो ज़रूर आपको Deepak Nitrite के ऊपर क्या करना चाहिए, अपना फोकस रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट कंपनी देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम हिंदुस्तान के साइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पर एक कंपनी है दोस्तों जो अपने शेयर होल्डर को हर एक शेयर पर चार शेयर बोनस देने जा रही है और कंपनी का जो फिक्स रिकॉर्ड डेट है वो भी यहाँ पर आते हुए हमें देखने को मिल रहा है। अगर मैं आप लोगों को अपडेट दिखाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि जो एक स्मॉल कैप कंपनी है जो ज्वेलरी सेगमेंट में क्या करती है, काम करती है, ठीक है, मतलब सोने चांदी का आभूषण का काम करती है, जिसका नाम है दोस्तों अंसुनी, अंसुनी कमर्शियल, ठीक है, जो company four is to one का रेशियो में बोनस दे रही है। मतलब आपके पास अगर कंपनी का एक शेयर है तो आपको चार शेयर बोनस मिलेगा। और इसका जो रिकॉर्ड डेट दिखाया जा रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि सात अक्टूबर को है बोनस की रिकॉर्ड डेट, और एक्स डेट अगर मैं बात करता हूँ तो छः अक्टूबर को आपको देखने को मिलेगी। तो छः और सात को अगर आप शेयर को परचेस करते हो तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। आप अगर पाँच तारीख तक शेयर को परचेस कर लेते हो, ठीक है, तो आपको ये जो बोनस ये मिल जाएगा। खैर मैं कंपनी को परचेस करने का नहीं बोल रहा हूँ, मैं खाली आप लोगों को एग्जाम्पल प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो ज़रूर दोस्तों आप इस कंपनी को भी अपने फोकस में रखकर चल सकते हो। तो ये था मार्केट के रिलेटेड एकदम धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पर से बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।